इस कहानी में हम देखेंगे कि क्या हुआ जब एक शिप रहस्यमयी तरीके से आसमान में उड़ने लगी। कहानी की शुरुआत में हम एक बहुत ही पुराने मिलिट्री शिप को देखते हैं, जहां शिप के कैप्टन अपने सारे पैसेंजरों का उनके शिप पर आने के लिए वेलकम करते हैं। शिप पर टकासी और इवा नाम के एक कपल के साथ साथ एक फेमस पॉलिटिशियन और एक गैंगस्टर के अलावा और भी बहुत सारे लोग ट्रेवल कर रहे थे। वहीं कुछ शैतान लड़के शिप के कैनन के साथ छेड़छाड़ करने लगते हैं, लेकिन तभी वहां पर कुछ गैंगस्टर आकर उन लड़कों को मारकर वहां से भगा देते हैं। इस दौरान उन लोगों की नजर सामने खड़े उस पॉलिटिशियन और उसके बेटे पर पड़ती है। उन्हें देखते ही वो गैंगस्टर पॉलिटिशियन के सामने झुककर उन्हें सलाम करते हैं। गैंगस्टर के लीडर का नाम ब्योन था। वो प्रेसिडेंट और उसके बेटे से कहता है कि अगर आप लोगों को इस शिप पर किसी भी चीज की जरूरत पड़े तो मुझे जरूर याद कर लेना। फिर बियोन प्रेसिडेंट को उनके केबिन तक छोड़ने का ऑफर करता है। वो उन्हें अपने साथ लेकर जाने लगता है। रास्ते में बियोन एक कप को लात मारकर गिरा देता है, जिसके अंदर एक बूढ़ा आदमी मिट्टी इकट्ठा कर रहा था। बियोन जब प्रेसिडेंट को लेकर उनके केबिन तक पहुंचता है तो वहां पर कुछ पापा की परियां अपना मेकअप कर रही थी, जिसे वो धक्के मारकर सेट कर देता है और फिर प्रेसिडेंट को उसके केबिन में पहुंचाकर वहां से चला जाता है। केबिन के अंदर जाने के बाद प्रेसिडेंट का बेटा उससे पूछता है कि डैड ये लोग कौन थे, जिस पर वो कहते हैं ये सब बस गैंगस्टर हैं जो अपना काम निकलवाने के लिए हमारे आगे पीछे घूम रहे हैं। तभी हम वापस से उन लड़कियों को देखते हैं। वो प्रेसिडेंट के केबिन को दरवाजे के बाहर खड़ी होकर देख रही थी। वो देखती है कि प्रेसिडेंट के कमरे में टॉयलेट, बाथरूम सभी चीजों का इंतजाम है। जिसके बाद उनमें से एक लड़की शिप के एक क्रू मेंबर को अपने पास बुलाकर उनसे झगड़ा करने लगती है। वो कहती है कि तुम लोग हमारे साथ भेदभाव कैसे कर सकते हो, तुमने इन्हें लग्जरी और हमें रेगुलर कमरे क्यों दिए हैं, तुम्हें अपने सारे पैसेंजरों को एक समान देखना चाहिए। तभी वहां पर गैंगस्टर बियोन अपने आदमियों के साथ आ जाता है और कहता है कि क्या तुम लोग नहीं जानते कि वो कौन है, जिस पर एक लड़की उन गैंगस्टर से बहस करने लगती है। बियोन उससे कहता है कि क्या तुम पागल हो गई हो, क्या तुम हमारे हाथों मरना चाहती हो। तभी वहां पर टकासी अपनी वाइफ ईवा के साथ पहुंच जाता है और उन लड़कियों को उन गैंगस्टर से बचाने लगता है, लेकिन वो गैंगस्टर टकासी को मारने लगते हैं। जिसके बाद बियोन उन सभी लोगों को धमकी देते हुए कहता है कि किसी ने अगर कुछ भी बोलने की कोशिश की तो फिर वो बोलने लायक नहीं बचेगा। फिर जब लंच का टाइम होता है तो शिप के सारे लोग लंच करने लगते हैं, लेकिन तभी शिप के कुछ पैसेंजर देखते हैं कि जो खाना उन्हें दिया गया है वो प्रेसिडेंट और उसके बेटे के खाने से अलग है।
वहीं बियोन भी प्रेसिडेंट के साथ जबरदस्ती खाने के लिए बैठ जाता है। कैप्टन बियोन को रोकते हैं तो प्रेसिडेंट कैप्टन से उसे वहीं रहने देने के लिए कहते हैं। शिप के सारे पैसेंजर ये भेदभाव देखकर बहुत गुस्सा होते हैं, इसीलिए टकासी कैप्टन के पास जाकर उससे कहता है कि आप लोगों का खाना हम लोगों से अलग क्यों है। ये सुनते ही बियोन गुस्से से आग बबूला हो जाता है और टकासी को मारने लगता है। लेकिन तभी प्रेसिडेंट बियोन को ऐसा करने से रोक लेते हैं और कहते हैं कि ठीक है, इसके तरफ से मैं तुम लोगों से माफी मांगता हूँ, कल से मैं भी वही खाना खाऊंगा जो तुम लोग खाओगे। थोड़ी देर के बाद जब टकासी ईवा के साथ जा रहा था तो बियोन उन्हें रोकता है और कहता है कि अगर तुमने दोबारा से कंप्लेन करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। बियोन टकासी को हर्ट कर रहा था। ईवा जब टकासी को बियोन से छुड़ाने लगती है तो वो उसे छेड़ने लगता है, जिसके बाद टकासी चुपचाप ईवा को अपने साथ लेकर वहां से चला जाता है। अब हमें वापस से उसी बूढ़े को दिखाया जाता है जिसे हमने पहले भी शिप के ऊपर गिरे धूल मिट्टी को कलेक्ट करते हुए देखा था। इस बार वो बूढ़ा शिप के किचन में जाता है और वहां से आलू, संतरे और अंडे जैसी कुछ खाने पीने की चीजें चुराकर अपने साथ लेकर एक केबिन में चला जाता है। टकासी और ईवा बूढ़े को ऐसा करते हुए देख लेते हैं, इसीलिए वो उसके पीछे जाते हैं, जहां वो देखते हैं कि वो बूढ़ा आदमी छोटे-छोटे पॉट में फलों और सब्जियों के बीज बो रहा है और अंडों से बच्चे निकालने की तैयारी कर रहा है। इसके बाद हम उन लड़कियों को देखते हैं जिसे हमने कमरे और खाने को लेकर लड़ते हुए देखा था। वो उन गैंगस्टर के पास जाकर उनसे पैसे मांगती है और पैसों के लिए वो लड़कियां उन गैंगस्टर के साथ इंटीमेट होने लगती है। थोड़ी देर के बाद जब बियोन उन प्रोस्टिट्यूट के पास से निकलता है तो वो देखता है कि मिस्टर प्रेसिडेंट ईवा को देख रहे हैं, इसीलिए बियोन प्रेसिडेंट से कहता है कि अगर आप चाहो तो मैं उसे आपके सामने पेश कर सकता हूँ। प्रेसिडेंट उससे पूछते हैं कि क्या तुम सच में ऐसा कर सकते हो, जिस पर बियोन कहता है कि आप बस शराब के साथ अपने केबिन में इंतजार करें, मैं आपके लिए शराब लेकर आता हूँ। इधर टकासी ईवा के साथ इंटीमेट हो रहा था, तभी हम देखते हैं कि बूढ़े चाचा टकासी और ईवा को उनके केबिन के बाहर से उन्हें देख रहा है। थोड़ी देर के बाद वो शैतान लड़के टकासी के कमरे में जाते हैं और दो तीन लड़के मिलकर टकासी को बाहर निकालकर ईवा के साथ जबरदस्ती करने लगते हैं। लेकिन तभी बियोन वहां आ जाता है। उसे देखते ही वो बदमाश लड़के वहां से भाग जाते हैं, जिसके बाद बियोन टकासी के पास चाकू लेकर उसे मारने के लिए आता है तो टकासी उसे धक्का देकर वहां से भाग जाता है। लेकिन तभी अचानक से बियोन उसके सामने आता है और उसे चाकू से स्टैब करके मार देता है और फिर बियोन टकासी को जान से मारकर उसके बॉडी को शिप से नीचे समंदर में फेंक देता है।
वहीं दूसरी तरफ प्रेसिडेंट के बेटे को जब ईवा की चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है तो वो उसके केबिन में जाता है और सारे बदमाश लड़कों को मारकर वहां से भगा देता है, जिसके बाद ईवा वहां से उठती है और टकासी को ढूंढने लगती है। लेकिन तभी बियोन उसे पकड़कर अपने साथ ले जाता है और उसके साथ जबरदस्ती करके उसे बेहोश कर देता है। यहाँ पर फिर से हम उस चचा को भी देखते हैं जो छुपकर बियोन के साथ गलत होते हुए देख रहा था, लेकिन वो कुछ भी नहीं करता। ईवा के साथ गलत करने के बाद बियोन उसे उठाकर प्रेसिडेंट के कमरे में पहुंचा देता है, जहां प्रेसिडेंट भी ईवा के साथ गलत करते हैं। थोड़ी देर के बाद जब प्रेसिडेंट वहां से चले जाते हैं तो बियोन जबरदस्ती उसके बेटे को केबिन के अंदर भेज देता है। पहले तो हमें लगता है कि प्रेसिडेंट का बेटा मेरे तरह बहुत शरीफ है, लेकिन वो बाकियों की तरह ही बहुत बड़ा हरामी था। वहीं शिप के कैप्टन भी उन प्रोस्टिट्यूट के साथ इंटीमेट हो रहे थे और बूढ़ा चाचा फिर से उसे ये सब करते हुए देख रहा था। थोड़ी देर के बाद जब ईवा को होश आता है तो वो प्रेसिडेंट के केबिन से भागकर वापस से टकासी को ढूंढने लगती है। तभी उसे शिप के एक कोने पर टकासी की ब्लड और शूज गिरी हुई दिखती है, जिसे देखकर वो समझ जाती है कि इन लोगों ने टकासी को मारकर समंदर में फेंक दिया है। इसीलिए ईवा भी समंदर में कूदकर खुद को खत्म कर देने का सोचती है, लेकिन तभी बूढ़े चचा वहां आते हैं और ईवा को समंदर में कूदने से रोक लेते हैं। अब हमें देर रात शिप का सीन दिखाया जाता है, जहां शिप के सारे पैसेंजर बुरे बुरे काम करके सो रहे थे। नेक्स्ट मॉर्निंग जब ईवा की आंख खुलती है तो वो देखती है कि उसकी शिप बादलों के बीच हवा में उड़ रही है और ये बात जब बाकी के लोगों को पता चलता है तो वो भी ये देखकर हैरान रह जाते हैं। किसी को भी ये समझ नहीं आता कि आखिर उनके नीचे की समंदर कहाँ गायब हो गई और वो लोग हवा में कैसे पहुंच गए। जिसके बाद ईवा उस बूढ़े चाचा के पास चली जाती है, जहां वो देखती है कि बूढ़े ने अपने केबिन में प्लांट्स लगा रखे हैं और उसने अंडों से चूजे भी निकाल लिए हैं। ईवा चाचा से पूछती है कि आपने मेरी जान क्यों बचाई, जिस पर वो उसे कोई भी जवाब नहीं देते और बस मुस्कुराते रहते हैं। इधर मिस्टर प्रेसिडेंट और बियोन कैप्टन के पास जाकर उससे पूछते हैं कि ये सब कैसे हुआ, जिस पर वो कहते हैं कि ऐसा होते ना हमने कभी देखा है और ना सुना है। फिर कैप्टन प्रेसिडेंट को बताते हैं कि हमारे पास अब बस छह दिनों का ही खाना बचा है। वहीं दूसरी तरफ शिप के सारे लोग शिप के राशन का सामान लूटने की कोशिश में लगे थे, क्योंकि उन्हें भी ये समझ आ गया था कि बहुत जल्द शिप पर मौजूद खाने का स्टॉक खत्म होने वाला है। लेकिन तभी मिस्टर प्रेसिडेंट के साथ साथ वो गैंगस्टर और शिप के सारे क्रू मेंबर भी वहां पहुंच जाते हैं। गैंगस्टर उन लोगों को मारकर उन्हें राशन लूटने से रोकने लगते हैं, लेकिन वो लोग उन गैंगस्टर से ही लड़ने लगते हैं। जिसके बाद मिस्टर प्रेसिडेंट उन लोगों को झगड़ा बंद करने को कहते हैं और कहते हैं कि तुम लोग चिंता मत करो, मैं तुम्हारे प्रेसिडेंट होने के नाते खाने पीने की सारी चीजों को कंट्रोल में रखूंगा ताकि तुम सबको बराबर खाना मिल सके। जिस पर शिप के कैप्टन प्रेसिडेंट से कहते हैं कि इस शिप का कैप्टन मैं हूँ, मुझे पता है कि ऐसे सिचुएशन में क्या करना है, आपको नहीं। लेकिन प्रेसिडेंट उसके बातों को नहीं सुनते और शिप के सारे पैसेंजर से कहते हैं कि तुम सब अपने केबिन में जाओ, मैं तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट भिजवाता हूँ। जिसके बाद सारे लोग वहाँ से चले जाते हैं। उनके वहाँ से जाने के बाद प्रेसिडेंट कैप्टन से कहते हैं कि सारे लोगों को एक टाइम का ही खाना दो और वो भी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा। शिप के कैप्टन कहते हैं कि हम ऐसा नहीं कर सकते, ये हमारे शिप कंपनी के रूल्स के खिलाफ है। जिसके बाद बियोन अपनी गन निकालकर उसे शिप के कैप्टन के ऊपर पॉइंट कर देता है और उससे कहता है कि ये जैसा कह रहे हैं वैसा ही करो और हमारे लिए स्पेशल खाना बनवाओ, वो भी ज्यादा गोश्त के साथ, नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगा। इधर बियोन के लोगों के हाथों में कुछ आर्मी सूट लग गई थी जिन्हें वो लोग निकाल कर पहन लेते हैं और फिर थोड़ी देर के बाद वो गैंगस्टर शिप के क्रू मेंबर के साथ मिलकर सारे पैसेंजरों को खाने के लिए बिल्कुल थोड़ा थोड़ा राइस बॉल देने लगते हैं, जिससे कि एक पैसेंजर बहुत गुस्सा हो जाता है और वो बाकी के पैसेंजरों के साथ मिलकर प्रेसिडेंट के पास कंप्लेन करने के लिए चला जाता है। लेकिन जब वो लोग वहां पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि प्रेसिडेंट और बियोन मिलकर गोश्त और ढेर सारा खाना खा रहे हैं। ये देखकर शिप के सारे पैसेंजर प्रेसिडेंट के ऊपर चिल्लाने लगते हैं तो बियोन फिर से अपनी बंदूक निकालकर उनसे कहता है कि अगर किसी ने फिर से कंप्लेन करने की कोशिश की तो मैं उसे जान से मार दूंगा। इसके बाद प्रेसिडेंट ये ऐलान करते हैं कि शिप के साथ आगे क्या होने वाला है ये कोई नहीं जानता, इसीलिए अब से हम तुम लोगों को आज से बस दिन में एक बार ही खाना देंगे। इधर शिप के कैप्टन रेडार से सिग्नल भेजने और रिसीव करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो वहां से ना तो सिग्नल भेज पा रहे थे और ना ही रिसीव कर पा रहे थे। वहीं दूसरी तरफ ईवा चचा के केबिन में जाकर उनके पौधों में पानी देने लगती है, तभी प्रेसिडेंट का बेटा भी उसके पीछे पीछे वहां आ जाता है। फिर जब ईवा वहां से जाने लगती है तो वो उससे कहता है कि तुम जो इनके साथ मिलकर पौधे उगा रही हो, इन्हें खाने लायक बनते बनते दो महीने लग जाएंगे, तब तक हम में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। जिस पर ईवा उसे थप्पड़ मारकर वहां से वापस बूढ़े के पास चली जाती है, क्योंकि प्रेसिडेंट के बेटे ने उसके साथ गलत किया था। बूढ़ा शिप के सारे पैसेंजर के पोटी और यूरिन से खाद बनाकर उन्हें अपने पौधों में डालता है और वो ईवा को भी ऐसा ही करने को कहता है। वहीं दूसरी तरफ प्रेसिडेंट बियोन को बुलाकर कहते हैं कि लोग खाने के लिए हम पर हमला कर सकते हैं, इसके लिए हमें वेपन्स की जरूरत पड़ सकती है। ये सुनते ही बियोन अपनी बंदूक निकालकर प्रेसिडेंट को दे देता है और कहता है कि आपकी सेफ्टी ज्यादा इम्पोर्टेंट है। जिसके बाद प्रेसिडेंट उस बंदूक को अपने पास रख लेता है। इधर प्रेसिडेंट का बेटा ईवा से माफी मांगता है तो वो उसे माफ नहीं करती। फिर जब लंच का टाइम होता है तो प्रेसिडेंट लेग पीस खाने लगता है और वहीं शिप के बाकी के भूखे पैसेंजर उसके तरफ देख रहे थे।
प्रेसिडेंट लेग पीस का एक टुकड़ा उन लोगों की तरफ फेंकता है तो सारे लोग एक छोटे से टुकड़े के लिए आपस में ही लड़ने लगते हैं। ये सब देखकर ईवा प्रेसिडेंट के ऊपर गुस्सा करने लगती है और उसे गालियां देने लगती है। तभी वहां पर बैठा बियोन उठकर ईवा को मारने लगता है तो प्रेसिडेंट का बेटा जाकर बियोन को धक्का दे देता है। फिर जब बियोन प्रेसिडेंट के बेटे को मारने लगता है तो प्रेसिडेंट उसे ऐसा करने से पहले ही रोक देता है और कहता है कि भूलो मत कि वो मेरा बेटा है। थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं कि अब ईवा भी चाचा की तरह एक कप में मिट्टी इकट्ठा करने लगी थी। तभी प्रेसिडेंट का बेटा वहां आकर उससे पूछता है कि क्या राशन खत्म होने से पहले चचा हम सबके लिए खाने लायक अनाज उगा पाएंगे, जिस पर ईवा कहती है कि वो बस किसी एक के लिए फसल उगा रहे हैं। फिर वो उससे ये भी कहती है कि मुझे लगता है कि बूढ़े को पता है कि हमारे साथ क्या हो रहा है और आगे क्या हो सकता है। इसके बाद ईवा उन मट्टियों को लेकर बूढ़े के पास पहुंच जाती है। तभी ईवा को खांसी होने लगती है, जिसके बाद चाचा जब ईवा के पेट पर अपना कान लगाकर उसे सुनते हैं तो उसे पता चलता है कि ईवा प्रेग्नेंट है। ईवा उस बच्चे को जन्म देना नहीं चाहती थी क्योंकि उसे पता नहीं था कि वो बच्चा किसका है, इसीलिए वो खुद को खत्म कर देने का सोच रही थी। लेकिन चाचा उसे ऐसा करने नहीं देते और उसका हाथ बांध देते हैं। इधर कुछ गैंगस्टर थोड़ा सा खाना लेकर उन प्रोस्टिट्यूट को देते हैं और बदले में वो उनके साथ गलत काम करते हैं। वहीं दूसरी तरफ ईवा के सोने के बाद वो बूढ़ा उसके रस्सियों को खोल देता है और उसके साथ कुछ रिचुअल करता है। अगले दिन हम देखते हैं कि शिप अभी भी आसमान में ही है और बूढ़े के बातों में आकर ईवा ने अपने बच्चे को मारने का प्लान कैंसिल कर दिया है। आज पूरे पाँच दिन हो चुके थे और प्रॉपर खाना ना मिलने की वजह से शिप पर मौजूद सारे लोग भूख से तड़प रहे थे। वहीं दूसरी तरफ प्रेसिडेंट का बेटा अपने रुमाल में थोड़ा खाना लेकर उसे ईवा को देने के लिए जाता है, लेकिन ईवा खाना लेने से मना कर देती है, जिसके बाद चाचा उससे खाना लेकर ईवा को खाने के लिए दे देता है। वहीं दूसरी तरफ कुछ पैसेंजर्स भूख से परेशान होकर उन गैंगस्टर पर हमला करके खाने के सामान को लूटने लगते हैं, जिसके बाद प्रेसिडेंट बंदूक निकालकर एक आदमी को शूट कर देता है और कहता है कि किसी ने अगर खाने को हाथ लगाने की भी कोशिश की तो मैं उसे ऐसे ही मार दूंगा। जिसके बाद सारे लोग सारा खाना वहीं छोड़कर चले जाते हैं। उन लोगों के वहां से जाने के बाद जो आदमी मर चुका था, चचा उसके बॉडी को अपने साथ लेकर जाते हैं और फिर उसके बॉडी के छोटे-छोटे टुकड़े करने के बाद एक मशीन में डालकर उनका खाद बना देते हैं और फिर उसमें पेड़ लगा देते हैं। ये सब देखकर ईवा के होश उड़ जाते हैं, लेकिन उसे ऐसा लगने लगा था कि शायद चचा ये सब उसके लिए ही कर रहे हैं।
अब हम वापस से प्रेसिडेंट को देखते हैं। वो बियोन से पूछते हैं कि अब हमारे पास कितना टाइम बचा है, जिस पर वो कहता है कि अगर हमने सबको तीन दिन पर खाना दे दिया तो एक हफ़्ते का, और नहीं दिया तो एक महीने का। इधर ईवा प्रेसिडेंट के बेटे को बताती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और मुझे ये नहीं पता कि ये बच्चा तुम में से किस कमीने का है। मैं मर जाऊँगी लेकिन इस बच्चे को जन्म देकर रहूँगी, क्योंकि ये बच्चा हमारा फ्यूचर है। तभी प्रेसिडेंट ये ऐलान करते हैं कि जिस किसी को भी खाना चाहिए वो शिप के नीचे की तरफ़ चले आए। लेकिन जब शिप के सारे लोग शिप के नीचे के हिस्से में जाते हैं तो सारे गैंगस्टर मिलकर शिप के नीचे के हिस्से के दरवाजे को बंद कर देते हैं और फिर प्रेसिडेंट दरवाज़ा खोलकर उन लोगों के ऊपर ग्रेनाइट फेंक देते हैं। ये देखकर सारे लोग शॉक हो जाते हैं। सारे लोग प्रेसिडेंट को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन प्रेसिडेंट बारी बारी सारे लोगों के ऊपर बॉम्ब फेंकने लगता है और जो कोई भी ज़िंदा बच जाते हैं, उन्हें गैंग के लोग वैसे ही मार देते हैं। शिप के कैप्टन समझ चुके थे कि वो लोग खाने को बचाने के लिए उन्हें भी मार देंगे, इसीलिए वो खाने के ऊपर पेट्रोल छिड़क देता है। और जब प्रेसिडेंट उसे मारने के लिए वहाँ आता है तो कैप्टन एक लेटर जलाकर कहता है कि अगर तुम में से किसी ने आगे बढ़ने की कोशिश की तो मैं पूरे खाने को जला दूँगा। लेकिन प्रेसिडेंट कैप्टन को शूट कर देता है, जिससे कि उसके हाथों से लेटर छूट कर पेट्रोल पर गिर जाता है, जिससे कि बचा कुचा भी पूरा का पूरा खाना जल जाता है। अब शिप के सारे क्रू और पैसेंजर मर चुके थे और अब ज़िंदा बचे थे तो सिर्फ़ चचा ईवा प्रेसिडेंट, उसका बेटा और बियोन। चचा सारे डेड बॉडी को अपने साथ अपने केबिन में ले आते हैं और फिर वो एक बड़े से चाकू को ईवा को देकर उन डेड बॉडी को काट कर उनसे खाद बनाने को कहते हैं, जिसके बाद ईवा भी उन सारे डेड बॉडी को काट कर उनका खाद बनाती है और फिर उनमें पेड़ लगा देती है। यहाँ पर हम उन अंडों से निकले हुए चूजों को भी देखते हैं जो बड़े हो चुके थे। इधर पूरा खाना जल जाने के बाद प्रेसिडेंट बहुत परेशान थे। वो अपने बेटे से जाकर कहते हैं कि मुझे माफ़ करना, तुम्हें मेरे वजह से ये सब देखना पड़ रहा है। तभी वो कहता है कि मुझे भूख लगी है, जिसके बाद प्रेसिडेंट अपने हाथों का गोश्त काट कर अपने बेटे को खाने के लिए देने लगते हैं, लेकिन उसका बेटा उसे ऐसा करने से रोक लेता है, जिस पर प्रेसिडेंट कहते हैं कि अगर तुम्हें ज़िंदा रहने के लिए मुझे खाना पड़े तो खा लेना। अब हम देखते हैं कि चचा एक के बाद एक जितने भी लोग मर चुके थे, उनके बॉडी पर सीड्स रखकर उनके ऊपर थोड़ी सी मिट्टी रख देते हैं और फिर वो ईवा को भी ऐसा ही करने के लिए कहते हैं। थोड़ी देर के बाद प्रेसिडेंट का बेटा ईवा से मिलने के लिए आता है और उससे कहता है कि सारा खाना जल चुका है। ईवा कहती है कि अब हमारे भूखे मरने का वक्त आ गया है। तभी वहाँ पर बियोन आ जाता है और ईवा को वहाँ से अपने साथ लेकर जाने लगता है। प्रेसिडेंट का बेटा उसे रोकता है तो वो उसे भी मारने लगता है, जिसके बाद प्रेसिडेंट बियोन के ऊपर गोली चला देते हैं। वो गोली बियोन के हाथों में लगती है और जब वो दोबारा से उससे शूट करते हैं तो उसके बंदूक की गोलियाँ खत्म हो जाती है, जिसके बाद बियोन प्रेसिडेंट को मारकर बंदूक छीन लेता है और फिर बंदूक में गोली भरकर प्रेसिडेंट को मार देता है। बियोन भूख से पागल हो गया था।
वो ईवा को मारकर उसे खाना चाहता था, लेकिन ईवा जब उसे मिलती है तो वो उससे कहती है कि मुझे मत मारो, मैं माँ बनने वाली हूँ। जिस पर बियोन कहता है कि फिर तो मैं पापा बनने वाला हूँ। तभी प्रेसिडेंट का बेटा वहाँ आकर बियोन से कहता है कि उससे दूर हो जाओ, वो मेरा बच्चा है। जिसके बाद बियोन चाकू से उसे धमकाने लगता है, लेकिन तभी ईवा उसके जेब से बंदूक निकालकर उसे शूट कर देती है, जिससे कि बियोन वहीं मर जाता है। इसके बाद वो लोग बियोन को चाचा के पास लेकर जाते हैं, जहां चाचा बियोन को काट कर उसके बॉडी का खाद बना देते हैं। वहीं हम देखते हैं कि जिन लोगों के ऊपर चाचा और ईवा ने सीड्स रखा था उसमें से पौधे निकल आए हैं। थोड़ी देर के बाद प्रेसिडेंट का बेटा उसके बॉडी के पास आता है और उसे काटकर खाने लगता है, लेकिन उसे अपने बाप का गोश्त पसंद नहीं आ रहा था और तभी उसे चिकन के बारे में याद आता है। वो चिकन को खाने के लिए बूढ़े के केबिन के पास जाता है, लेकिन बूढ़े ने अपने केबिन को अंदर से लॉक कर लिया था ताकि कोई भी उन चिकन को अंडे देने से पहले ना मार दे। तभी इवा भी चाचा के केबिन के पास आ जाती है और उससे कहती है कि हमें अंदर आने दो, मुझे भूख लगी है। जिसके बाद चाचा एक होल से उन्हें गोश्त का एक टुकड़ा देते हैं, जिसे लेकर इवा और प्रेसिडेंट का बेटा शिप के डेक पर चले जाते हैं और उसे खाने लगते हैं। तभी हम खून में संधा हुआ एक पैर देखते हैं। ईवा जब उन पैरों के निशान को देखती है तो वो उन्हें फॉलो करते हुए आगे बढ़ती है। तभी उसे समझ आ जाता है कि उस बूढ़े चचा ने उनकी भूख मिटाने के लिए उसे अपने गोश्त का एक टुकड़ा दे दिया है और फिर वो शिप से कूदकर मर गए। कुछ दिनों तक ईवा और प्रेसिडेंट का बेटा जिंदा रहते हैं, लेकिन एक दिन जब सारे इंसान का गोश्त खत्म हो जाता है तो प्रेसिडेंट का बेटा चिकन को खाने के लिए चला जाता है, लेकिन ईवा नहीं चाहती थी कि वो चिकन को अंडे देने से पहले उसे खाए, इसीलिए वो जैसे ही चिकन को खाने के लिए आगे बढ़ता है, ईवा उसे एक कुल्हाड़ी से मार देती है, जिससे वो मर जाता है। उसे मारकर ईवा उसके टुकड़े कर देती है और उसके गोश्त को खा लेती है। इसी तरह से ईवा कई महीने से शिप पर अकेली रहती है, जहां अब शिप पर खाने पीने की बहुत सी चीजें उग गई थी। उन मुर्गियों ने अंडे भी दे दिए थे और फिर एक दिन ईवा अपने बच्चे को भी जन्म देती है। अब ईवा अपने बच्चे के साथ उसी शिप पर रहने लगी थी। उसका बच्चा बड़ा होने लगा था और शिप अभी भी आसमान में ही था, लेकिन पूरी शिप जंगल बन चुकी थी। शिप पर सत्रह साल अपने बेटे के साथ गुजार देने के बाद एक दिन उसका बेटा उसे गलत तरीके से टच करता है और फिर उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, जिससे हमें पता चलता है कि वो बच्चा बियोन का था। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये स्टोरी आपको कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बताना। वैसे दोस्तों कुछ दिनों पहले ही मैंने एक ऐसे ही मूवी की स्टोरी को एक्सप्लेन किया था, अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे जरूर से देख ले। और जो लोग भी मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं वो ऐसे ही मजेदार कंटेंट देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करके मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले। Thanks to good bye.